स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूं प्रॉब्लम ऑन एजेस, यानी कि एज से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि अक्सर कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। और यहाँ पर हम वो क्वेश्चंस लेंगे जिसमें हमें रेशियो गिवन होता है एजेस का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन में हमें दिया है the ages of Hari and Aman are in ratio five is to seven, मतलब हरी और अमन की एज का ratio five is to seven है। Four years from now the ratio of their age will be three to four, मतलब चार साल के बाद उनकी एज का रेशियो थ्री टू फोर हो जाएगा। देन एज ऑफ हरी, यहाँ पर हमें हरी की एज निकालनी है। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए हमें क्या करना है, हमें फोकस करना होगा हमें जिसकी एज निकालनी है। जैसे कि हमें यहाँ हरी की एज निकालनी है, तो हम शुरुआत में देखें तो हरी का जो रेशियो है वो है यहाँ पर फाइव, और चार साल के बाद उसकी एज का रेशियो हो जाता है यहाँ पर थ्री। तो हमें सिर्फ हरी के रेशियो पर ही फोकस करना है। तो अगर हम यहाँ लिख लें कि जैसे कि हरी और अमन, यहाँ पर हरी का जो है वो फाइव इज टू सेवन है। तो अब यहाँ पर फाइव पे फोकस करना है अपने। सबसे पहले यहाँ पर जो भी ऑप्शन हमें यहाँ गिवन है तो हमें क्या करना है, हमें देखना है कि कौन कौन सा ऑप्शन जो है इस फाइव से डिविजिबल है। तो अगर हम यहाँ देखें तो ट्वेंटी फाइव जो है फाइव से डिविजिबल है, इसका मतलब हम यहाँ राइट लगा देते हैं। हमारा जो है यहाँ से फिफ्टी परसेंट आंसर मिलेगा। अभी ये देखें तो ये फाइव से डिविजिबल नहीं है, और अगर हम यहाँ देखें तो ये फाइव से डिविजिबल है, और नन में कोई नंबर नहीं है तो इसलिए हम इसे छोड़ देते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया है कि जो भी हमारा यहाँ पर पहले रेशियो दे रखा था हरी का, उससे हमने आंसर्स को डिवाइड करके देखा तो हमारे पास ये पता चला ए और सी ऑप्शन जो है इससे पूरी मतलब ये डिवाइड हो रहे हैं फाइव से। अब क्या करेंगे, फोर इयर्स के बाद अब यहाँ पर जो आंसर आपको दिए होंगे ऑप्शन में, ठीक है, तो यहाँ पर आप फोर ईयर ऐड कर लीजिए। तो यहाँ ट्वेंटी फाइव में फोर ईयर ऐड हो जाएंगे तो आ जाएगा यहाँ पर ट्वेंटी नाइन, और यहाँ पर फोर ईयर ऐड होंगे तो ये आ जाएगा थर्टी फाइव, और यहाँ फोर ईयर ऐड होंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी फोर। अब जो अगला है चार साल के बाद जो रेशो है वो है थ्री यहाँ पर हरी का, ठीक है। फोर ईयर्स के बाद यहाँ हरी और अमन का रेशो अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर थ्री टू सेवन हो जाता है। तो यहाँ पर थ्री जो है, अब ये जो नया हमारे पास ऑप्शंस आए हैं यानी कि ट्वेंटी नाइन, थर्टी फाइव और ट्वेंटी फोर, हम ये देखेंगे कि क्या ये, क्या ये डिविजिबल है थ्री से। तो यहाँ पर हम देखते हैं ट्वेंटी नाइन जो है वो थ्री से डिविजिबल नहीं है, थर्टी फाइव ये भी थ्री से डिविजिबल नहीं है, और यहाँ पर देखें ट्वेंटी फोर तो ये डिविजिबल है। तो इट मीन्स क्या है कि ये ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल राइट होगा, क्योंकि बाकी ऑप्शन जो है वो यहाँ रिजेक्ट हो गए हैं।
तो पहले जो रेशो दे रखा था उसके अकॉर्डिंग और जो बाद में रेशो दे रखा था उसके अकॉर्डिंग जो है दो टिक लग चुके हैं सी पर, तो इसलिए सी ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसी टाइप का। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू में हमें दिया है the ratio of present age of Sita and Geeta is five is to four, मतलब जो प्रेजेंट एज है सीता और गीता की उसका ratio five is to four है और after three year the ratio of their age will be eleven is to nine, मतलब तीन साल के बाद उनकी एज का ratio eleven is to nine हो जाएगा। और then present age of Geeta will, तो मतलब गीता की प्रेजेंट एज क्या होगी, तो यहाँ पर हमें फोकस जो है गीता के रेशो पर करना होगा। तो मैं यहाँ सबसे पहले लिख लेता हूँ कि यहाँ पर सीता और गीता, मतलब एस और जी लिख लिया मैंने, तो सीता और गीता का जो यहाँ रेशियो है वो फाइव इज टू फोर है। अब हमें तो गीता की एज निकालनी है यहाँ पर, तो गीता का रेशियो यहाँ पे पहले क्या है फोर, तो हम इसको जितने भी ऑप्शन है उसको हम डिवाइड करेंगे फोर से, तो ये फोर से देखें तो ये फोर से ट्वेंटी सेवन जो है वो नहीं जाता है। उसके बाद ट्वेंटी फोर को देखें ये जाता है, उसके बाद थर्टी फाइव को देखें तो ये नहीं जाता है। अच्छा, उसके बाद क्या है आफ्टर थ्री इयर्स, मतलब तीन साल के बाद, तो जो भी यहाँ पर हमें ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें हम थ्री इयर्स ऐड करेंगे, तो यहाँ अगर थ्री ईयर ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास थर्टी, इसमें थ्री ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, और इसमें ऐड करेंगे थ्री इयर्स तो ये हो जाएगा थर्टी एट। उसके बाद जो दूसरा रेशो है वो है हमारा वो इलेवन इस टू नाइन है, तो इसमें हमें गीता का निकालना है तो नाइन से चेक करना होगा। अब जो नए ऑप्शन है तो नाइन से अगर हम यहाँ चेक करें तो नाइन से थर्टी ये डिविजिबल नहीं है, और ट्वेंटी सेवन अगर हम देखें तो ये डिविजिबल है, ये देखें तो ये डिविजिबल नहीं है। तो इट मीन्स हम यहाँ कह सकते हैं यहाँ दो टिक हमारे लग गए हैं बी ऑप्शन पर, तो बी ऑप्शन जो है वो इसका राइट आंसर होगा। इट मीन्स गीता की एज जो है वो ट्वेंटी फोर ईयर्स होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें दिया है the ratio of present age of A and B is five is to six, मतलब प्रेजेंट एज का जो रेशियो है ए और बी का वो फाइव इज टू सिक्स है। Seven years from now the ratio of their age will be six is to seven, तो मतलब सात साल के बाद उनकी एज का रेशियो जो है वो सिक्स इज टू सेवन हो जाएगा। Then present age of A will be, तो यहाँ पर ए का हमें uh, जो है वो निकालना है, तो इसमें लिख लेते हैं हम ए और बी का जो रेशियो हमें अभी गिवन है वो है फाइव इज टू सिक्स। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था हमें फोकस करना है सिर्फ ए पर, क्योंकि ए की एज निकालनी है। तो यहाँ पर हम ऑप्शन जो हमें दिए हैं देखेंगे कि क्या डिविजिबल है ये, तो यहाँ से देखें अगर फाइव से ये डिविजिबल है फोर्टी, ये डिविजिबल नहीं है फोर्टी टू, और ये भी डिविजिबल है फाइव से। अब उसके बाद सेवन ईयर्स लिखा है यहाँ पर, तो सेवन ईयर्स ऐड करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा forty seven, seven years add करके, और यहाँ पर सेवन ईयर ऐड होंगे तो ये हो जाएगा हमारा फोर्टी नाइन, और यहाँ सेवन ईयर ऐड करेंगे तो हो जाएगा हमारे पास फोर्टी टू। ठीक है, अब अगला जो रेशियो दे रखा है सेवन ईयर्स के बाद वो है हमारा ए टू बी का, ये वो है सिक्स इज टू सेवन। तो हमें तो ए का चेक करना है, तो यहाँ पर ए यहाँ पर अब सिक्स है तो सिक्स से हम इसको डिवाइड करके देखेंगे नंबर्स को, तो ये सिक्स से नहीं जा रहा है, डिविजिबल नहीं है ये, ये भी सिक्स से डिविजिबल नहीं है और ये सिक्स से डिविजिबल है। It means इसमें ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल राइट होगा, यानी कि थर्टी फाइव ईयर होगी ए की एज। चलिए एक क्वेश्चन और लेते हैं इसका। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दिया है six years ago the ratio of ages of P and Q was six is to five. मतलब छह साल पहले पी और क्यू का जो रेशो था एजेस का वो सिक्स इज टू फाइव था। After four years this ratio become eleven is to ten, मतलब चार साल के बाद उनकी एज का रेशो जो है वो इलेवन इज टू टेन हो जाता है। Then age of Q will be, तो हमें क्यू की एज यहाँ बतानी है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको टिपिकल लग रहा होगा क्योंकि इसमें सिक्स ईयर्स एगो लिखा हुआ है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, हम यहाँ जो भी हमें ऑप्शन दिए हैं सबसे पहले हम इसमें से सिक्स ईयर यहाँ लेस कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम सिक्स ईयर इसमें से लेस कर देते हैं तो यहाँ आ जाता है ये थर्टीन ईयर, और यहाँ सिक्स अगर लेस कर देते हैं तो ये आ जाता है एट ईयर्स, और यहाँ सिक्स लेस कर देते हैं तो ये आ जाता है टेन ईयर्स। अब उसके बाद हम यहाँ पर चेक करेंगे इनमें से कौन सा जो नंबर है वो फाइव से डिविजिबल है। अब फाइव से क्यों डिविजिबल है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर अभी जो रेशियो दे रखा है पी और क्यू का, यहाँ पर वो सिक्स इज टू फाइव है, और हमें क्यू की एज निकालनी है तो क्यू का जो रेशियो है यहाँ फाइव है, तो फाइव से देखेंगे कौन सा नंबर इसमें डिविजिबल है। तो ये देखें तो थर्टीन तो फाइव से नहीं जाएगा, एट भी नहीं जाएगा, टेन जो है वो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है फोर इयर्स के बाद, तो फोर इयर्स ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम नाइनटीन में ऐड करेंगे फोर ईयर, तो यहाँ पर नाइनटीन में ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, यहाँ पर फोर ईयर ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा एटीन, और यहाँ पर फोर ईयर ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी। अब हमारा जो अगला रेशो था जो कि चार साल के बाद है वो यहाँ दिया हुआ है इलेवन इज टू टेन, ये मैं लिख लेता हूँ इलेवन इज टू टेन। अब मुझे टेन से चेक करना होगा कि कौन सा नंबर जा रहा है। यहाँ पे देखें तो ट्वेंटी थ्री जो है वो नहीं जा रहा, एटीन भी नहीं जा रहा, तो ट्वेंटी जो है वो यहाँ जा रहा है। तो यहाँ पर दो टिक लग गए हैं, तो ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल राइट होगा, यानी कि सिक्सटीन ईयर्स होगी क्यू की एज। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।